ये वीडियो हम Cargo Vessels and ships ये टॉपिक पे बना रहे। कुछ क्लाइंट्स की हमें इस तरह के रिक्वायरमेंट्स प्राप्त हुई और उसी को सामने रखते हुए हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो सी शिपिंग वेसल्स या ships, क्या डिफरेंस है इन दोनों वेसल्स और शिप में? कोई डिफरेंस है तो क्या डिफरेंस है? मेजरिंग कैपेसिटी या इनकी कैपेसिटी ऑफ मेजरमेंट्स किस तरह से होती है, कौन इसके ओनर्स होते हैं, कौन इसके लेजी होते हैं, किस तरह का ऑपरेशन चलता है, किस किस टाइप्स के वेसल्स होते हैं, तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में देखेंगे। First of all let's see कि what, what do mean by vessel. Vessel means any ship और क्राफ्ट, वाटरक्राफ्ट और any structure capable of navigation. तो जो स्ट्रक्चर ऐसा है कि जो नेविगेट हो सकता है, वाटरक्राफ्ट या शिप, उसे वेसल बोलेंगे। तो basically vessel is nothing but a float. Float either powered by its own या फिर एक्सटर्नली पावर देके उसको ड्राइव किया जा सकता है, नेविगेट किया जा सकता है, उसको वेसल बोलते हैं। तो वेसल्स के अंडर ships आते हैं, बोट्स आते हैं, बाकी भी बहुत सारे के बार्जेस या ड्रेजेस, टग्स, इस तरह के सारे तरह के जो बोट्स है ये इसके अंदर आते हैं। बेसिकली वेसल ये सबका अलग-अलग टाइप्स के वेसल्स के टाइप्स है। तो शिप क्या है? तो ship is a large ocean going vessel. तो it's a large ocean going vessel and it is driven by either a wind power or, uh, uh, either wind power or a power generated by the steam or any fuel. तो वेसल का एक टाइप है शिप, जो लार्ज, उसका वॉल्यूम लार्ज रहता है, उसका वेट लार्ज रहता है, स्ट्रक्चर लार्ज रहता है, और बेसिकली ये अलग-अलग टाइप के ships होते हैं। Ships नॉर्मली कार्गो कैरिंग करने के लिए यूज होते हैं। तो किस तरह के ships के टाइप्स होते हैं? तो अर्लियर ट्रेड जो था पहले स्टार्टिंग में उसे वेसल्स कहा करते थे। तो in modern language now it is called ships. Still In the glossary और at various ports places it is called vessel. तो फिशिंग वेसल्स रहते हैं, then Cargo Vessels रहते हैं, डिफेंस के वेसल्स रहते हैं, नेविगेशंस के वेसल्स रहते हैं, आर एन डी के वेसल्स रहते हैं, एक्सप्लोरेशंस के वेसल्स रहते हैं, इंटरनल वाटरवेज के वेसल्स रहते हैं, मतलब ships रहते हैं। तो ये सारे टाइप्स के जो है कि कुछ डीप, डीप वाटरवेज के वेसल रहते हैं, सबमरीन जो है उस, उस टाइप के भी ships रहते हैं, क्लोज टाइप के ships रहते हैं। ड्रेजिंग के लिए भी कुछ ships यूज किए जाते हैं, कुछ टो करने के लिए ships यूज किए जाते हैं, उनको बार्जेस या फिर टग्स या इस तरह का नोमेनक्लेचर है। कुछ ऑयल एक्सप्लोरेशन के लिए जो यूज होते हैं। तो ये नवाल ships है। तो इस तरह के अलग-अलग पर्पजेस के ships है। तो बेसिकली हम जो देखना चाहते हैं ships, ये हम देखना चाहते हैं कार्गो ओशन गोइंग ships, इनकी अलग-अलग तरह की कैपेसिटी रहती है। तो बेसिकली वेट एंड वॉल्यूम, ये बेसिस पे इनका कैपेसिटी डिक्लेयर होती है। अर्लियर वे जो पीरियड था उसमें ब्रिटिश पीरियड में बेल क्यूब करके कैपेसिटी इसकी डिफाइन होती थी। तो क्यूबिक फीट, बेल क्यूब मतलब क्यूबिक फीट, और <clears throat> CBM में भी कैपेसिटी डिफाइन होती थी, आइदर सीबीएम या सीएफटी। तो ये दो ये यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट में कैपेसिटी डिसाइड होती थी ट्रेडिशनल जो ships थे उनकी। उसके अलावा बहुत सारे यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट चेंज भी होते रहे कि जैसे कि weight, weight tonnage and volume tonnage में भी कैपेसिटी इसकी डिक्लेयर होती थी। बेल क्यूब कैपेसिटी या ग्रेन क्यूब ग्रेन कैपेसिटी इसमें भी डिक्लेयर होती थी। So ton is ton was also a standard of measurement for the capacity of a, uh, ship. Containerized ship जो है इसकी capacity number of containers carried by the ship इसमें होती है। तो सबसे वर्ल्ड में ज्यादा से ज्यादा जो 24,020 इक्विवेलेंट यूनिट वाला शिप है जिसका नाम है एवर राइस और एवर एस, तो ये शिप है इसमें सबसे ज्यादा कैपेसिटी है, चौबीस हजार ट्वेंटी फीट के कंटेनर्स वो लेके जा सकता है एट अ टाइम। तो हम जो देखेंगे कि जो नॉर्मल वेज जो है कि कैपेसिटी डिफाइनिंग करते हैं उसके वेज की उसमें डिस्प्लेसमेंट टनेज क्या होता है, लाइट वेट टनेज क्या होता है, स्टैंडर्ड डिस्प्लेसमेंट टनेज क्या होता है, डेड वेट डिस्प्लेसमेंट टनेज क्या होता है, या डेड वेट टनेज क्या होता है, ग्रॉस टनेज क्या होता है और नेट टनेज क्या होता है। ये हम देखेंगे कि ये इसका जो है कि क्या इसका मीनिंग है, ये हम देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल कि डिस्प्लेसमेंट टनेज मतलब क्या, तो शिप के जनरली एक सिटिंग मार्क रहता है, मतलब उसमें जब लोड करते हैं तो उसमें मार्किंग रहता है वहाँ तक कि शिप अंदर जाना चाहिए लोड की, तो that defines the maximum carrying capacity of the ship. तो डिस्प्लेसमेंट टनेज में जितना भी टोटल वॉल्यूम जो डिस्प्ले करता है ship in sitting position, so उसे कहा जाता है डिस्प्लेसमेंट टनेज। तो जितना वॉल्यूम को ये करता है, डिस्प्ले करता है, तो उसका वेट जो आएगा उसको डिस्प्लेसमेंट टनेज बोलेंगे। तो light weight tonnage, light weight tonnage मतलब जब वो वेसल लोडेड नहीं है और उस समय जितना भी वेसल वेट जो है वाटर का डिस्प्ले करती है उसे लाइट वेट टनेज बोलेंगे। सो लाइट वेट टनेज जो है कि when it is empty and displacement tonnage is when it is loaded. तो उस समय में जो है कि दोनों का अगर हम डिफरेंस निकालते हैं, लाइट वेट टनेज और displacement tonnage minus light weight tonnage, तो वो उसकी डेड वेट टनेज कैपेसिटी आ जाती है। क्या आ जाती है? डेड वेट टनेज कैपेसिटी। तो डेड वेट टनेज कैपेसिटी जो है उसके लिए क्या निकालना जरूरी पड़ता है कि जब लोड होता है वेसल वो मार्किंग तक जब नीचे आ जाता है तो that is the maximum capacity, वो वाटर का वॉल्यूम टनेज में कन्वर्ट किया जाता है। और फिर दूसरे बार एम्प्टी जब वेसल रहता है, शिप रहता है, उसका वाटर का डिस्प्लेसमेंट का टनेज लिया जाता है, दोनों में का डिफरेंस निकाला जाता है उस, और पहले ही में से दूसरा माइनस किया जाता है, डिस्प्लेसमेंट लोडेड और माइनस एम्प्टी, वो है डेड वेट टनेज। तो dead weight tonnage is the carrying capacity of the ship.
तो ये बेसिकली डेड वेट टनेज सभी इधर डिस्क्राइब किया जाता है डेड वेट टनेज, क्योंकि ये मैक्सिमम इंडिकेट करता है कि वेसल अगर बुले डूबेगा या नहीं डूबेगा। तो वॉल्यूम के अलावा वॉल्यूम जो है कि if it is voluminous product, मतलब हेवी प्रोडक्ट है जैसे मेटल से, तो आ, मतलब डेंसिटी वाले ज्यादा प्रोडक्ट से उस समय में वॉल्यूम तो कम फील होगा वेसल में, लेकिन वेट जल्दी फील अप होगा, वेट वेट कैरिंग कैपेसिटी जल, जल्दी उसकी अचीव होगी। लेकिन अगर कॉटन जैसा कुछ प्रोडक्ट होगा, कॉटन बेल्स, तो उसमें वेट तो कम रहेगा लेकिन वॉल्यूम फील हो जाएगा। तो depending upon the cargo, volumetric capacity and weight carrying capacity, ये दोनों जो है बेंचमार्किंग फैक्टर्स है शिप के लिए, वेसल्स के लिए। इसमें और एक स्टैंडर्ड डिस्प्लेसमेंट टनेज करके आता है। तो स्टैंडर्ड डिस्प्लेसमेंट टनेज मतलब इसमें जो भी डिस्प्लेसमेंट टनेज पहले हमने देखा, उसमें से जो भी जो वेसल्स के अंदर का फ्यूल है और वेसल्स के अंदर का वाटर है, उसका अगर हम वेट निकाल देते हैं तो वो आता है स्टैंडर्ड डिस्प्लेसमेंट टनेज, क्योंकि उसमें डेड वेट टनेज में इसका कुछ सिग्निफिकेंस नहीं है। जो फ्यूल है और वाटर है इसका कुछ सिग्निफिकेंस नहीं है, इसलिए वो निकाल देने का एक्चुअल स्टैंडर्ड डिस्प्लेसमेंट टनेज की कैपेसिटी आती है। इसके बाद आता है दोस्तों gross tonnage. Gross tonnage basically ये पहले के जो तीनों देखे हैं हमने, ये टनेज में कन्वर्ट होने वाले फैक्टर है, मतलब in metric tons, dead weight tonnage, displacement tonnage, standard tonnage, standard displacement tonnage, ये बेसिकली मेट्रिक टन्स में। अभी ग्रॉस टनेज जो है, ये फैक्टर जो है, ये है एक्चुअल इंटीरियर वॉल्यूम, जितना भी इंटीरियर वॉल्यूम है, जो शिप का वॉल्यूम है, उसको एक मल्टीप्लाइंग फैक्टर आ रहता है, it is के मल्टीप्लाइंग फैक्टर, उससे मल्टीप्लाई करते हैं तो आ जाता है ग्रॉस टनेज। तो जनरली फैक्टर जो है कि इसका volume, volume should be in metre cube या CBM. CBM is the unit of measurement of volume. तो सीबीएम को हम के फैक्टर से अगर मल्टीप्लाई करते हैं, total CBM, total volume of the ship, interior volume, not external, तो इंटीरियर वॉल्यूम जो है वो हमको उसको कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो उसको gross tonnage in terms of volumetric टनेज आ जाता है। तो ये मेट्रिक टन्स में नहीं, ये हम किसमें कर रहे हैं? ये वॉल्यूमेट्रिक टनेज में कर रहे हैं। तो वॉल्यूम इसके लिए ग्रॉस टनेज में वॉल्यूम इंपॉर्टेंट है। सीबीएम सीबीएम इसका यूनिट ऑफ़ मेज़रमेंट होता है। दूसरा नेट टनेज। तो नेट टनेज में क्या होता है? जो कार्गो ऑक्यूपाई करता है जितना भी वॉल्यूम वो कैलकुलेट किया जाता है एक्चुअल में। तो नेट में क्या होता है कि ships का कार्गो ऑक्यूपाई करने वाले जो स्पेसेस है, वो एक्चुअली कैलकुलेट किए जाते हैं। उसको भी के जो फैक्टर है डायमेंशनल फैक्टर उससे मल्टीप्लाई किया जाता है, उतना सीबीएम का नेट टनेज है। तो बेसिकली नेट वॉल्यूम हो गया। पहला जो है gross volume interior total volume दूसरा हो गया नेट वॉल्यूम पर उसको टनेज बोलते हैं नेट टनेज और ग्रॉस टनेज तो नेट वॉल्यूम ग्रॉस वॉल्यूम आप सिंप्लिसिटी के लिए ध्यान में रखना। तो ये वॉल्यूमेट्रिक टर्म्स में हमने सीवीएम में डिफाइन किया। तो ये एक्चुअली डिफाइनिंग फैक्टर्स है कैपेसिटी डिफाइनिंग फैक्टर्स तो बेसिकली जो वॉल्यूम जो है, दोनों ग्रॉस और नेट ये कॉम्प्लिकेटेड फैक्टर है डिफाइनिंग का, क्योंकि इसमें कैलकुलेशन जो है कि स्ट्रक्चर जो है अलग अलग जगह पे अलग अलग it's not a standard shapes जैसा रेक्टेंगुलर है या पैरेललोग्राम है सर्कल है, इसका वॉल्यूम निकालना इजी है। लेकिन जहाँ पे स्ट्रक्चर सिनोनिमस नहीं है, कैसा भी स्ट्रक्चर है कर्व स्ट्रक्चर है, वहाँ वॉल्यूम निकालना थोड़ा डिफ़िकल्ट एस्पेक्ट है इंटरनल वॉल्यूम कार्गो का भी और टोटल वॉल्यूम तो ये फैक्टर है दोस्तों। तो शिप टनेज का मीनिंग है कि that amount of in metric tons that ship can carry तो इसमें जैसे कि हमने बताया, दोनों ऊपर वाले जो है कि यूज़ होते हैं, एक टनेज बाय वेट एक टनेज बाय वॉल्यूम तो इसका थोड़ा हम डिफरेंस आपको बताएँगे तो आपको थोड़ा इसमें ध्यान में आएगा कि किस तरह से ये यूज़ होता है। अभी suppose one metric ton is equal to thousand K G one thousand K G is equal to one CBM of water क्योंकि वाटर की डेंसिटी हम एक करके ट्रीट करते हैं। तो one metre by one metre by one metre ये फ्रेश वाटर का वॉल्यूम अगर हम देखेंगे इन क्यूबिकल फॉर्म तो उसका वेट आता है one metric ton one thousand K G similarly हम अगर मतलब ये वन सीबीएम हो गया वॉल्यूमेट्रिक वेट के बारे में अगर हम सोचेंगे, जिसमें आएगा वॉल्यूमेट्रिक ये कि one ton is equal to 2.83 CBM. तो पहले केस में वेट टनेज बाय वेट, इसमें one CBM is equal to 1000 kg, that is one, one CBM is equal to one ton. तो one metric ton is equal to one CBM, vice versa. So one metric ton is equal to one CBM. Here in terms of volumetric, one CBM is equal to uh, one metric ton is equal to 2.83 CBM. तो दोनों में ये डिफरेंस है, एक का one metric ton is equal to one CBM, दूसरे में one metric ton is equal to 2.83 CBM. तो इसमें मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो है वॉल्यूमेट्रिक में अगर कन्वर्ट करना है कौन सा भी वेट, 2.83 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इस तरह से वेसल्स का जो कैरिंग कैपेसिटी ये डिफाइन होता है दोस्तों। तो ये हम आपको आ, इसका डिस्प्ले भी करना चाहते हैं ताकि आप इसको समझ सकें। ये दोनों आप अगर डायग्राम्स देखेंगे तो आपको फर्क पता चल जाएगा। तो वेसल्स के base on the diamond weight wise tonnage and volume wise tonnage अलग अलग इसके डिस कैपेसिटी डिस्क्रिप्शंस स्पेसिफिकेशंस होते हैं। तो कौन से टाइप्स होते हैं जनरली वेसल्स के, ये हम अभी देखेंगे। तो कंटेनर वेसल्स या कंटेनर ships, तो कंटेनर ships जो है कि जो 20 फीट, 40 फीट, 45 फीट इस तरह के कंटेनर कैरी करते हैं। और जैसे कि हमने देखा कि 24,020 इक्विवेलेंट यूनिट्स कैरी करने वाले ships भी है, तो जिसमें स्टैंडर्डाइज कंटेनराइज कार्गो कैरी हो जाएगा दोस्तों। तो ये होगा इसकी capacity normally dead weight tonnage के अलावा उसके सिवा इससे भी डिफाइन होती है कि how much number of containers that ship can carry. बाद में ड्राई बल्क वेसल्स, तो ड्राई बल्क वेसल्स में जैसा कि ऊपर हमने देखा कि कंटेनराइज वेसल्स में कंटेनराइज कार्गो जो है सभी तरह के कंटेनराइज कार्गो में आएँगे, मतलब ड्राई कार्गो जो मतलब पेरिशेबल या नॉन पेरिशेबल। तो वेसल ये कंटेनर वेसल जो है ये रेफ्रिजरेटेड वेसल्स भी अलग हो सकती है और नॉर्मल वेसल भी अलग हो सकती है। तो कंटेनराइज वेसल जो है कि जिसमें रेफर कंटेनर्स और नॉन रेफर कंटेनर्स एक ही इसमें भी जा सकते हैं या फिर अलग अलग वेसल्स भी हो सकती है अलग अलग ships भी हो सकते हैं container ships depending upon the containers type of containers correct तो कंटेनर टाइप की इस तरह की वेसल्स भी अलग अलग हो सकती है। तो ड्राई बल्क वेसल्स जिसमें wheat sulphur iron ore coal या फिर इस तरह के कमोडिटीज ग्रेन्स मिलेट्स जब इस तरह के नॉर्मल ओपन टाइप वेसल्स में जाएँगे, उसे ब्रेक बल्क वेसल्स या ब्रेक बल्क ships बोलते हैं। तो ड्राई बल्क वेसल्स बोलेंगे या ड्राई बल्क ships बोलेंगे। सिमिलरली ब्रेक बल्क वेसल्स जो है कि इसमें जैसे कि ऊपर हमने देखा कि वीट ये इस तरह सल्फ़र आयरन और जाएगा। इसी तरह ब्रेक बल्क वेसल में भी बैग टाइप जो कार्गो जैसे कि शुगर है सीमेंट है पेंट केमिकल्स इस तरह का जो बैग कार्गो जो है ब्रेक बल्क वेसल में जाएगा। ड्राई बल्क वेसल और ब्रेक बल्क वेसल ये दोनों टाइप में पहले के इसमें ग्रेन बाकी भी जो भी है ग्रोसरीज या सल्फ़र आयरन और इस तरह के कार्गो जाएँगे। Then R O R O vessels R O R O vessels जो है कि विल्ड कार्गो जो है ये इसमें जाएगा। जैसे कि कार है ट्रक्स है, बाकी भी इक्विपमेंट जिसको व्हील रहती है, ये सारे इसमें, ये वेसल्स में इधर उसमें वेसल में ट्रैक आपको दिया रहता है तो ट्रैक के अंदर वो चले जाते हैं वेसल के ट्रैक के अंदर, या फिर डायरेक्ट ड्राइव करके भी ये सभी ये जो कमोडिटी है व्हीकल्स है, ये सारे उसमें व्हीकल्स में ड्राइव करके बैठ जाती है। तो R O R O vessels so R O R O vessel is type of vessel जिसमें हमें ड्राइव करके डालना है कार्गो। तो तो जैसा कि लिफ्ट ऑन लिफ्ट ऑफ़ वैसा ये जो है कि आर ओ आर ओ वेसल्स है कि उस, ये विल्ड Cargo Vessels रहती है जनरली। तो ये हो गई कि आर ओ आर ओ वेसल्स। इसके अलावा मल्टीपर्पज वेसल्स जो है कि सभी तरह के कार्गो जो इसके लिए उसमें जा सकते हैं, मल्टीपर्पज वेसल्स हो सकती है। बाद में टैंकर वेसल जो है कि टैंकर वेसल्स इसमें आइदर आपको लिक्विड या गैसेस दो तरह की रहती है। लिक्विड या गैसेस उसमें टैंकर वेसल्स में जा सकते हैं। आईएसओ टैंकर वेसल्स उसे बोलते हैं। आईएसओ टैंक जो रहते हैं, जो लिक्विड कार्गो के लिए, जो गैसेस कार्गो के लिए यूज होती है, उस, उसमें जो है कि इस तरह के जो वेसल्स में कार्गो जा सकता है। तो बेसिकली दोस्तों की ये सारे जो है लिक्विड कार्गो या गैसेस कार्गो जो टैंक में बैठते हैं वो ये वेसल में या शिप में जा सकते हैं, जिसमें आ, आपको ऑयल्स भी मिलेंगे, वेजिटेबल्स ऑयल्स या दूसरे ऑयल्स या chemicals, hazardous chemicals, crude oil, diesel, इस तरह के जो कमोडिटी ये भी इसमें मिलेंगे। तो इसमें दो तरह के जो वेसल्स रहते हैं टैंकर वेसल में, वीएलसीसी मतलब very large crude carriers, VLCC क्योंकि क्रूड ऑयल भी इसमें जाता है, वेरी लार्ज क्रूड कैरियर, और दूसरे जो है कि यूएलसीसी मतलब ultra large crude carriers, VLCC और यूएलसीसी दोनों तरफ के जो कार्गो जो है क्रूड ऑयल के इसमें जा सकते हैं। तो दोनों वेसल्स के इस तरह के नाम होते हैं कि वीएलसीसी एंड यूएलसीसी। तो ये टैंकर वेसल्स में अलग अलग टाइप से, क्रूड कैरियर वाले अलग, ये अलग, तो उसमें इस तरह के नाम। वैसे टैंकर वेसल्स में जैसे कि हमने बताया लिक्विड वेसल्स, वैसे एलएनजी कैरियर्स वाले जो वेसल्स है वो भी अलग रहते हैं, जिसमें एलएनजी वेसल्स या सीएनजी वेसल्स, सीएनजी जो है गैस, एलएनजी गैस, इस तरह के जो अलग अलग टाइप के जो गैसेस है, compress gas, LNG gas, CNG gas, इस तरह के गैसेस के जो टैंकर्स है इसमें जा सकते हैं। रिफर वेसल्स जिसमें सारे रिफर कंटेनर जो फ्रेश वेजिटेबल्स, कमोडिटीज, फ्रूट्स या फिर कुछ ग्रोसरीज, ड्राई फ्रूट्स इनके लिए यूज होते हैं, या फिर सी फूड्स, इस तरह के जो कमोडिटी है ये इसमें आ, जा सकती है। तो दोस्तों ये बेसिकली रिफर वेसल्स जो है इसके एक कमोडिटी के लिए यूज होते हैं। ये देखा हमने कि रोल ऑन रोल ऑफ जो वेसल्स, कार्स एंड ट्रक्स जो भी है, जो व्हीकल्स अलग अलग टाइप्स के ट्रेलर्स या ट्रैक्टर्स, इस तरह के जो वेसल से, जिसको व्हील्ड कार्गो लग, व्हील्ड कार्गो बोलते हैं, बसेस है, ट्रक से, कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट से, एस्केवेटर से, क्रेन से, ऐसा इस तरह की सारी जो लॉरीज है, इस तरह की सारी जो कार्गो है, ये इसमें रोल ऑन रोल ऑफ करके जा सकती है। मतलब रोल ऑन मतलब चला के जाओ, रोल ऑफ मतलब आप ड्राइव करके निकालो, तो रोल ऑन रोल ऑफ। तो इसमें जो कार, कार्गो है कि प्योर कार कैरियर वेसल्स के, इसमें भी अलग अलग टाइप्स रहते हैं आर ओ आर ओ वेसल्स में। प्योर कार कैरियर मतलब PCC, pure car and truck carrier मतलब पीसीटीसी, पीसीटीसी जो वेसल्स है ये भी इसमें रहते हैं अलग अलग टाइप्स के, मतलब पीसीसी, पीसीटीसी। इसके अलावा इसमें हम सिर्फ कार्गो का देख रहे हैं, पैसेंजर के इसमें भी आर आर ओ वेसल्स रहते हैं, passenger vessels, cruise ships, ferries, river boats. तो आर आर ओ वेसल्स में कैटेगरी में पैसेंजर भी अलग अलग टाइप्स के वेसल्स आते हैं। तो हम बेसिकली Cargo Vessels की बात कर रहे हैं। स्पेशल पर्पस वेसल्स इसमें और एक कमोडिटी आती है जिसमें ऑफशोर सपोर्ट्स वाले जो वेसल्स है, जैसे कि एंकरिंग है, then handling, maintenance, crew transfers, इसके लिए जो ऑयल और गैस एक्सप्लोरेशंस, इसके लिए जो यूज होती है ना दो, दोस्तों, वो वेसल्स सब ये कैटेगरी में आती है। बाद में रिसर्च वेसल्स रहते हैं कि जो साइंटिफिक रिसर्च कंडक्ट करती है, ओशनोग्राफी, जियोलॉजी, मरीन बायोलॉजी, अलग अलग एक्सपीडिशंस जो साइंटिफिक एक्सपीडिशन जो है उसके लिए यूज होते हैं, उसको रिसर्च वेसल्स कहा जाता है। ड्रेजर्स जो है कि ड्रेजर्स जो है कि जो से, सेडिमेंट्स रहते हैं, जो पोर्ट के नजदीक जो सेडिमेंट्स जमा होते हैं वाटरवेज में, उसको निकालने के लिए जो भी वाटरवेज चैनल है इनसाइड विद इन the ocean या फिर वाटरवेज के अंदर जो है इनसाइड वाटरवेज के अंदर के उस उसमें ड्रेजर्स करके यूज होता है, जो सेडिमेंट्स जो रहते हैं, मड्स रहता है, वो निकालते हैं। तो बाद में केबल लेयर्स भी कुछ टाइप्स ऑफ वेसल्स रहते हैं। सपोर्ट वेसल्स ये भी एक कैटेगरी है कि जो बहुत सारे हर एक पोर्ट में यूज होती है, because that they are the support for the commercial vessels. जैसे कि टग बोट्स बोलते हैं जिसको, जो टोइंग करके पुशिंग करके एक्चुअल जो कमर्शियल वेसल कार वेसल्स है, कमर्शियल ships है, उसको अपने बर्थ प्लेस पे लेके आता है। बर्थ जो बर्थिंग प्लेस जो रहता है हर एक पोर्ट में, तो उसके ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स के अंदर, लेकिन उस उस जगह से अंदर खींच के लेके आता है अपने पावर से। उस समय में जो मेन वेसल रहता है कमर्शियल वेसल वो अपना पावर बंद करता है और ये अपनी पावर से टग बोट से उसको खींच के लाता है अपने जो भी उसको अलॉटेड बर्थिंग प्लेस दिया गया है वहाँ तक। सप्लाई वेसल्स आते हैं कि सप्लाई इसमें सब सप्लाईज जो रहती है जो जिसको भी लगेंगे सप्लाईज वो वहाँ से वो वहाँ परचेस करके उनको सेल कर सकते हैं। बाद में पायलट बोट्स या फिर अपनी कंट्री के सप्लाई वेसल जो है वो भी अलग रहती है, ताकि जब जब लगेंगे तो वहाँ सप्लाई वेसल से वो कुछ भी सामान लगेगा तो ले सकती है। तो पायलट वेसल्स कुछ रहती है कि जिसमें मरीन पायलट्स रहते हैं, anchor handling and supply vessels रहती है जो एंकरिंग के लिए यूज होती है, ड्रिलिंग वेसल्स रहती है जो ड्रिलिंग के लिए ड्रेजिंग और ड्रिलिंग करती है, क्रेन बार्जेस रहती है, फिशिंग वेसल्स रहती है। तो डिपेंडिंग अपॉन the purpose इस तरह से जो है कि वेसल्स रहती है। नवाल वेसल्स में भी अलग अलग टाइप्स है, जैसे कि एयरक्राफ्ट कैरियर वेसल्स रहती है, डिस्ट्रॉयर रहती है कि जो डिस्ट्रॉय कर, करने वाली वेसल्स अलग रहती है, फाइटर रहती है, सबमरीन्स रहती है, देन पेट्रोल बुट्स वाली वेसल्स रहती है। ये सारी एम्फीबियस कुछ वेसल्स रहती है। ये नवाल के अलग अलग टाइप्स रहते वेसल्स के। उसके अलावा याच करके वेसल्स आती है, सेलिंग ships आती है, होवरक्राफ्ट करके वेसल्स आती है, आइस ब्रेकर्स वेसल्स आती है, फायर बोट्स वेसल्स आती है। इस तरह के नॉन कमर्शियल वेसल्स जो है ये सारे कैटेगरीज भी इसमें वेसल्स कैटेगरी में आती है। तो ये अब मैं आपको जी, कार्गो जो मर्चेंट वेसल्स है, Cargo Vessels, उसके अलावा आपको ये आइडिया इसीलिए मैं दिया ताकि आपको किस किस टाइप के वेसल्स रहते हैं इसका आपको एक आइडिया लग सके। और सिर्फ मर्चेंट वेसल ही नहीं, लेकिन उसको भी बहुत सारे वेसल्स का सपोर्ट भी लगता है, ड्रेजिंग का लगता है, एंकरिंग का लगता है, टग बोट्स का लगता है, ये भी आपको जानकारी चाहिए, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों। तो बेसिकली आप वीडियो जो है कि यहाँ यहीं पे हम थोड़ा ये करना चाहेंगे, लेकिन उसके पहले जो कैपेसिटी वेसल्स की जो है कि कमर्शियल वेसल जो है डेड वेट कैपेसिटी, उसकी और एक कैटेगरी से क्लासिफिकेशन भी चलता है, जैसा कि स्मॉल हैंडी जो दस हजार से पच्चीस हजार डेड वेट मेट्रिक टन्स के वेसल्स उस कैटेगरी में आते हैं। देन हैंडी साइज, इसमें अट्ठाईस हजार से चालीस हजार मेट्रिक टन्स के डेड वेट मेट्रिक टन्स के जो वेसल्स है इस कैटेगरी में आते हैं। लार्ज हैंडी ये पैंतीस हजार से चालीस हजार तक के डेड वेट कैटेगरी के जो वेसल्स है, ships है, इसमें आते हैं। बाद में हैंडी मैक्स चालीस हजार के ऊपर वाले, चालीस टू पचास हजार के कैटेगरी वाले जो वेसल्स है ये इसमें आते हैं। इसके अलावा ट्रेडिशनल जो है कि जैसे कि कैनल वाइज भी कुछ वेसल्स का नाम दिया गया है। सुप्रामैक्स, सुप्रामैक्स वेसल्स ये पचास से साठ हजार में डेड वेट मेट्रिक टन्स में आती है। पैनामैक्स, पैनामैक्स है sixty to eighty thousand dead weight metric tons में आती है। पोस्ट पैनामैक्स, पोस्ट पैनामैक्स ये eighty to one lakhs metric tons में आती है। एफ्रामैक्स, एफ्रामैक्स है सेवेंटी फाइव थाउजेंड से लेके one point one five metric tons तक इसका कैपेसिटी आता है। उसके बाद मेलक मेलेकामैक्स, मेलेकामैक्स जो है two point eight lakhs to two three lakhs dead weight metric tons की इसकी कैपेसिटी है। Then Suez Max, Suez Max इससे थोड़ा कम कैपेसिटी रहता है, one point five dead weight metric tons capacity आता है। सी वे मैक्स ये इसका भी sixty thousand dead weight metric tons की कैपेसिटी है। केप साइज इसका one point three to two lakhs metric tons की कैपेसिटी है। वीएलसीसी जैसे हमने उस पहले देखा कि वेरी लार्ज क्रूड कैरियर, इसकी कैपेसिटी भी one point five to three point two dead weight metric tons में आती है। यूएलसीसी इसकी कैपेसिटी जो है इससे थोड़ी ज़्यादा आती है, थ्री पॉइंट टू, अल्ट्रा लार्ज रहती है ना, three point two to five point five lakhs dead weight metric tons तक इसकी कैपेसिटी आती है। तो इस तरह के जो भी है कि ships का क्लासिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो ये सारी बातें जो है कि ships के किस तरह किस तरह के जो पिक्चर्स ये भी हम डिस्प्ले कर रहे हैं। तो दोस्तों ये सारी बातें हमने कि वेसल्स एंड ships के बारे में आपको बताया कि किस तरह से इसका यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट रहता है। वीडियो अगर आपको ये अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके सब्सक्राइब कीजिए।